नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु है, आप Bihar Ek Soch देख रहे हैं। देखिए, होली का त्यौहार खत्म हो गया है और अब बिहार के राजनीति में सभी पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारियां करना अब शुरू हो गई है। ऐसे में लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag Paswan भी अपने पार्टी को और मजबूत कर लिए हैं और तैयारियां जोरों शोरों से होने लगी है। देखिए, हाल ही में चुनाव हुआ था और उसमें Chirag Paswan ने जिस प्रकार वहां पर चुनावी बिगुल में अपने दो उम्मीदवारों की जीत हासिल कर जो उनका सपना था कि आखिरकार बिहार के बाहर भी उनके पार्टी के उम्मीदवार चुनाव जीते और Chirag Paswan उसमें सफल भी हुए। दो विधायक जीत उनके होने के बाद अब Chirag Paswan की नज़र बिहार के राजनीति में है। देखिए, 2024 के चुनाव को लेकर लोजपा रामविलास की तैयारियां अंदर ही अंदर जोरों शोरों से चल रही है और Chirag Paswan के दिशा निर्देश में पार्टी के एक एक कार्यकर्ता अपनी भूमिका पर अच्छे से कार्य करना शुरू कर दिए हैं। देखिए, बिहार की जो राजनीति है उसमें युवा चेहरा यानी कि Chirag Paswan बिहार के युवा चेहरा है और जब लोगों से बात की जाती है कि आखिरकार बिहार में Chirag Paswan और एक तरफ बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव की बात होती है तो कहीं ना कहीं Chirag Paswan का पलड़ा ज़्यादा भारी दिखता है। कहीं ना कहीं Chirag Paswan को ज़्यादा बढ़त मिलते हुए दिख रहा है। लोगों के अंदर जो अब क्रेज है, एक तरह से कह सकते हैं लोगों की जो पसंद है Chirag Paswan के प्रति ज़्यादा लोग रुझान में है और उसी पर Chirag Paswan की भी तैयारियां जो उनकी पार्टी को लेकर है 2024 के चुनाव में और उसके बाद 2025 में भी विधानसभा का चुनाव होना है। ऐसे में बिहार के तेजस्वी यादव जो अभी उप मुख्यमंत्री हैं, 2025 में मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहे हैं और एक तरफ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी कह दिए हैं कि 2025 में तेजस्वी यादव के नेतृत्व में महागठबंधन चुनाव लड़ेगी। तो ऐसे में अब देखने वाली बात होगी कि एक तरफ Chirag Paswan भी पूरे जोर शोर से तैयारी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं जिस तरह पार्टी के दिशा निर्देश पर वह कार्य कर रहे हैं। आपको याद होगा विधानसभा के जो उपचुनाव हुए थे, मोकामा हो या फिर गोपालगंज या कुडनी में चुनाव हुए थे, उसमें Chirag Paswan की भूमिका आप सभी को याद होगा और बीजेपी बखूबी इस बात को जान रही है, इसीलिए Chirag Paswan पर लगातार भरोसा दिखा रही है। वही बीजेपी कभी Chirag Paswan यानी कि रामविलास पासवान के निधन के बाद बंगला खाली करा दी थी, आज Chirag Paswan को जेड कैटेगरी का सुरक्षा दी और उसके बाद कई ऐसे और अंदर ही अंदर बात चल रहे हैं, मंत्रिमंडल की भी खबर सामने आई तमाम विषयों पर। लेकिन आगे क्या कुछ हो रहा है एक एक अपडेट हम आपको देंगे। आप Bihar Ek Soch पर बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।